हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का share market report YouTube channel पर। आ, अभी कुछ लोग पूछ रहे थे कि अभी ये जो सेटअप है मेरा, ये कहाँ का सेटअप है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये एक मेरे फ्रेंड है, उनके ऑफिस का सेटअप है और वहीं पर बैठ के मैं वीडियोज़ आजकल कभी-कभी बना लेता हूँ। और पहले जो वीडियो बनाता था वो घर पे बनाता था और अभी घर पे रेगुलर नहीं बन पा रहा है। उसका रीज़न ये है कि हमारे घर के आसपास में थोड़ा बहुत जो है कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, तो उस कारण से क्या है, दिन में वहाँ बहुत ज़्यादा शोर आता है और शाम का जो टाइम होता है उस टाइम पर जो है घर में टीवी चलती है और बच्चे वगैरह खेलते रहते हैं और पूरी फैमिली एक साथ रहती है, तो शाम को मतलब थोड़ा सा शोर होता है, तो शाम को उस कारण से वीडियो बन नहीं पाती है। तो अब ट्राई करेंगे कभी-कभी यहाँ पर भी इस सेटअप में आके हम लोग वीडियो वगैरह बना दिया करें, ताकि आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है वो सही टाइम पर पहुँचती रहे, डिले ना हो। अच्छा, और एक चीज़ और है कि अभी जो है budget आने वाला है और हो सकता है कुछ लोग इस वीडियो को उस समय देख रहे होंगे जब budget आ चुका होगा। तो दोस्तों budget का जो है बहुत बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है और हमेशा ही पड़ता है, मैंने तो ये देखा है। तो हमें तो ये विश करना चाहिए कि जो budget है ये हमारे फेवर में आए, इवन सबके ही फेवर में आए, अच्छा budget आए, जिससे कि जो शेयर बाज़ार है हमारा, शेयर मार्केट है, ये अच्छे तरीके से चलता रहे, सब लोग अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें जनरेट करते रहें। और जिस जिस सेक्टर के अंदर घोषणाएं होगी, जिस जिस सेक्टर को बेनिफिट मिलेगा, तो उम्मीद है कि उस सेक्टर के जो शेयर हैं उनके अंदर भी हमें तेज़ी देखने को मिलेगी। और अभी तो खैर विश ही करना चाहिए हमें कि जो budget है ये अच्छा है। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि budget के आने के बाद में किस किस सेक्टर के अंदर हमें ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी और किस किस सेक्टर में हमें मंदी देखने को मिलेगी? तो ये सवाल मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, इस सवाल का जवाब आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और आपको जो नया budget है ये कैसा लगा, क्योंकि मेरे हिसाब से वीडियो आपके पास तब तक आएगी जब तक budget आ चुका होगा मेरे हिसाब से। तो कोशिश करूंगा पहले डालने की, बट कुछ लोग इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। तो budget के बारे में आपकी क्या राय है आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, और यही बताइएगा कि क्या budget के आने से हमारे शेयर मार्केट पे कोई प्रभाव पड़ेगा या फिर नहीं पड़ेगा। मेरे हिसाब से तो प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जिस जिस सेक्टर में ज़्यादा कुछ घोषणाएं होती है उन सेक्टर के जो शेयर वगैरह हैं वो काफ़ी तेज़ी के साथ चलते हैं। जिन जिन सेक्टर में जो है घोषणाएं नहीं होती है, कम होती है, उस सेक्टर के अंदर जो है शेयर थोड़े कम तेज़ी के साथ चलते हैं। बट कई बार ऐसा होता है कि भाई घोषणाओं से भी जो है शेयर बाज़ार को फ़र्क नहीं पड़ता, कोई सा भी सेक्टर कभी भी बूम कर जाता है। डिपेंड करता है कि जो कंपनी है वो कितनी स्ट्रांग है और कंपनी को किस किस तरह के ऑर्डर मिल रहे हैं और कंपनी जो है किस तरीके से ग्रोथ कर रही है। तो सारी चीज़ दोस्तों मिक्स होती है। बाकी शेयर बाज़ार के अंदर जो है कुछ भी नहीं कहा जा सकता किसी भी चीज़ के बारे में। इसलिए मैं आपको अपने मेरे लगभग हर वीडियो में ये कहता हूँ कि किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने financial adviser की सलाह ज़रूर ले लें और ख़ुद भी एक बार डिटेल में अच्छे तरीके से रिसर्च और स्टडी ज़रूर कर लें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छा खासा पैसा जो है शेयर बाज़ार में कमा रहे होंगे। मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा एक और नई वीडियो में। जब तक के लिए टाटा, बाय बाय।